Hello Dosto, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि central bank of India के नए ATM कार्ड या डेबिट कार्ड का pin कैसे बनाया जाता है। वैसे तो central bank के डेबिट कार्ड या ATM कार्ड के pin को जनरेट करने के कई तरीके हैं, बट इस वीडियो में मैं ATM मशीन की मदद से pin जनरेट करने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी चीज बताना चाहूंगा कि central bank के ATM या डेबिट कार्ड के pin को जनरेट करने के लिए central bank of India के ATM मशीन का ही प्रयोग करें, क्योंकि अन्य bank के ATM मशीन में central bank of India के ATM कार्ड का pin जनरेट नहीं होता है। तो चलिए pin बनाना स्टार्ट करते हैं। ATM में चलने से पहले तीन चीजों को साथ रख लें। फर्स्ट, नया ATM card, second, registered mobile number, अर्थात जो मोबाइल नंबर आपके bank अकाउंट से लिंक है उसे साथ रख लें, और थर्ड, कस्टमर आईडी या सीआईएफ। सीआईएफ नंबर आपको bank पासबुक के फ्रंट पेज के अकाउंट नंबर के आसपास में मिल जाएगा, इसे नोट करके रख लें या आप पासबुक को ही साथ रख लें। तो चलिए अब pin बनाने का प्रोसीजर देखते हैं। शुरुआत में ATM के स्क्रीन का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिख रहा है। तो सबसे पहले ATM मशीन में इस जगह अपने डेबिट कार्ड या ATM कार्ड को इंसर्ट करें। कार्ड इंसर्ट करने के बाद मशीन कार्ड को रीड करना स्टार्ट कर देता है। कार्ड रीड होने के बाद एक नया इंटरफेस देखने को मिलता है जिसमें हमें लैंग्वेज चूज करने को कहा जाता है। तो इस जगह मैं इंग्लिश चूज कर रहा हूँ। लैंग्वेज चूज करने के बाद एक नया पेज ओपन होता है जिसमें कुछ ऑप्शंस दिखाए जाते हैं। तो इस जगह ग्रीन pin वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। ग्रीन pin पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें कुछ ऑप्शंस दिखाए जाते हैं। तो इस जगह ओटीपी generation वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें हमें bank अकाउंट से लिंक या रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करें। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें हमें कस्टमर आईडी या सीआईएफ एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने bank का सीआईएफ एंटर करें। कस्टमर आईडी या सीआईएफ आपको bank पासबुक में मिलेगा। तो इस जगह कस्टमर आईडी या सीआईएफ एंटर करने के बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही ट्रांजैक्शन प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाता है। ट्रांजैक्शन कंप्लीट होते ही एक मैसेज शो होता है, ओटीपी आपके रजिस्टर नंबर पर भेज दिया गया है। साथ ही ट्रांजैक्शन का रिसीट भी बाहर आ जाता है। अब आप अपने ATM कार्ड को मशीन से बाहर निकाल लें और अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पर चेक करें कि ओटीपी आया है या नहीं। कभी कभार ओटीपी तुरंत भी आ जाता है और कभी कभार ओटीपी आने में थोड़ा समय भी लग जाता है। यदि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी तुरंत ना आए तब आप ATM से बाहर आकर कुछ देर वेट कर सकते हैं। जब ओटीपी आ जाए तब आगे के स्टेप को फॉलो करें, क्योंकि अगले स्टेप में pin बनाने के लिए हमें ओटीपी की आवश्यकता होगी। चूंकि मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ चुका है तो मैं अब नेक्स्ट स्टेप को स्टार्ट करता हूं। इस जगह आप देख सकते हैं ATM के स्क्रीन का इंटरफेस शुरुआत जैसा हो गया है। तो इस जगह ATM कार्ड को पुनः इंसर्ट करें। कार्ड इंसर्ट करते ही ये कार्ड को रीड करना स्टार्ट कर देता है। कार्ड रीड होने के बाद एक नया पेज ओपन होता है जिसमें हमें लैंग्वेज चूज करने को कहा जाता है। तो मैं पुनः इंग्लिश चूज कर रहा हूं। लैंग्वेज चूज करने के बाद एक नया पेज ओपन होता है जिसमें कुछ ऑप्शंस दिखाए जाते हैं। तो इस जगह पुनः ग्रीन pin वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। ग्रीन pin पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें कुछ ऑप्शंस दिखाए जाते हैं।
चूंकि हमने फर्स्ट स्टेप में ओटीपी जनरेट कर लिया है, अब उस ओटीपी को वेरीफाई करके pin बनाने वाले हैं, इसलिए इस बार सेट pin वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें बताया जा रहा है कि यदि आपके रजिस्टर नंबर पर ओटीपी आ गया हो तो कंफर्म पर क्लिक करें, वरना एग्जिट पर क्लिक करें। तो इस जगह कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें ओटीपी एंटर करने को कहा जाता है। तो अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आए हुए ओटीपी को इस जगह एंटर करें। ओटीपी एंटर करने के बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही मशीन ओटीपी को वेरीफाई करना स्टार्ट कर देता है और स्क्रीन पर प्लीज वेट का एक मैसेज शो होता है। ओटीपी वेरीफाई होने के बाद ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुल का मैसेज शो होता है और pin सेट करने के लिए कंफर्म पर क्लिक करने को कहा जाता है। तो इस जगह कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपको अपने डेबिट कार्ड के लिए चार अंकों का pin बनाने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने ATM कार्ड के लिए जो चार अंकों का pin बनाना चाहते हैं उसे एंटर करें। pin एंटर करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें सेम pin को री एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह भी सेम pin को री एंटर करें। pin री एंटर करते ही ट्रांजैक्शन प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाता है और प्लीज वेट का एक मैसेज शो होता है। ट्रांजैक्शन कंप्लीट होते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें एक मैसेज शो होता है कि आपके डेबिट कार्ड का pin सक्सेसफुली सेट हो चुका है। साथ ही आपके ट्रांजैक्शन का रिसीट भी बाहर आ जाता है। अब आप अपने ATM कार्ड को बाहर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप central bank of India के ATM कार्ड का pin बना सकते हैं। अब आप इस pin की सहायता से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। दोस्तों, यदि pin बनाने के दौरान आपके रजिस्टर नंबर पर ओटीपी नहीं आ रहा है या कोई और टेक्निकल प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, मैं उसका सॉल्यूशन दे दूंगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।